टीकाकरण प्रक्रिया अंतर्गत अब 1 मार्च से दूसरे चरण में 60 वर्ष के अधिक उम्र वालों को टीका दिया जा सकेगा। इसके साथ ही 45 वर्ष के वे लोग जो विविध बीमारियों से ग्रसित हैं, उन्हें भी टीके लगाए जाएंगे। इसके लिए उन्हें सर्टिफिकेट लेना होगा। टीकाकरण के लिए केंद्र सरकार की स्वास्थ्य योजना सहित 28 निजी अस्पतालों की पहचान की गई है। सोमवार को 10 केंद्रों से टीकाकरण किया जाएगा। इस संबंध में अब तक संपूर्ण दिशा निर्देश जारी नहीं किए गए हैं। रविवार को राज्य सरकार द्वारा दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे। जिन लोगों में diabetes, blood pressure, liver, kidney, heart आदि बीमारियां हैं, उन्हें मेडिकल ऑफिसर से प्रमाण पत्र लेकर आना होगा। इसी प्रमाण पत्र के आधार पर टीका दिया जाएगा। जबकि 60 वर्ष से अधिक उम्र वालों को आयु सत्यापन संबंधी प्रमाण पत्र देना होगा। इसमें आधार कार्ड, वोटर आईडी भी मान्य होगा। टीकाकरण केंद्र सरकार के अस्पताल और कुछ निजी अस्पतालों में किया जाएगा। जिन निजी अस्पतालों में प्रधानमंत्री जन स्वास्थ्य योजना लागू है, उन्हीं अस्पतालों में टीका लगाया जाएगा। निजी अस्पतालों में टीके के एक डोज के लिए अधिकतम 250 रुपए निर्धारित किए गए हैं। इसमें प्रति डोज के अनुसार 150 रुपए सरकार के खाते में जाएंगे। कैमरा पर्सन माइकल के साथ दिशा हटवार, BC news nagpur.